नमस्कार, आप देख रहे हैं pratapgarh blogs, हमें राम कैलाश यादव। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाला हूँ, आप जो गाय देख रहे हैं इस गाय को 9 महीना 16 दिन हो गए, अभी तक बच्चा नहीं दिया और इसके बॉर्डर और थन में देख सकते हैं सूजन है। तो इसका हम उपाय क्या कर सकते हैं, तो आज की इस वीडियो में आप लोग को बताऊंगा कि ये 9 महीना 16 दिन हो गया, बच्चा भी नहीं दिया, तो ये बच्चा कब तक दे सकती है, हमें किन किन बातों का ध्यान रखना है। और साथ ही साथ अगर बच्चा करते समय हमारे पशु के than me soojan आ गया है तब हमें जो है देसी उपाय क्या करना है जिससे कि इसका सूजन भी ठीक हो जाए, कोई समस्या दिक्कत ना आए। तो सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में बताया जाएगा। वीडियो को शुरू से लास्ट तक ज़रूर देखें, वीडियो को लाइक कर दें। ऐसा वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारा हर वीडियो आपको मिलता रहे। आपके मन में कोई सवाल सुझाव है नीचे कमेंट ज़रूर करें। अगर हम बात करते हैं सबसे पहले इसके बच्चा करने का और सूजन के बारे में, तो देखिए ऐसा होता है जब हमारे पशु 2 से 3 दिन बच्चा करने को रह जाता है तो ऐसा देखने को मिल जाता है कि हमारे जो पशु होती हैं उनके than me soojan आ जाता है। ऐसा नहीं कि गाय में ही देखने को मिलता है, ये कभी-कभी भैंस में भी देखने को मिल जाता है, कभी-कभी गाय में भी देखने को मिलता है, कभी-कभी किसी पशु में भी देखने को नहीं मिलता है। तो हमें जो है सबसे पहले हम बात करूंगा बच्चा करने का, ये कब तक बच्चा करेगी। तो किसान भाइयों, जैसे बच्चा हमारे पशु करने वाली होती है तो ऐसा देखा जाता है, कई संकेत कई पहचान होते हैं जिससे हम पहचान कर सकते हैं कि ये बच्चा कब तक करेगी। जैसे कि आप इसके पूंछ के बगल ऊपर देख सकते हैं तो गड्ढे बनने शुरू हो जाते हैं, तो ये भी एक पहचान होती है कि ये बच्चा करेगी। और सूजन के जो देखने को मिल रहा है उसके थन लेवटी में, तो लेवटी में क्या है कि 2 से 3 दिन बच्चा करने को रहता है तब भी ऐसा देखने को मिलता है। और ये भी देखने को मिलता है इसका थन 2 बड़ा है 2 छोटा है, तो ऐसा हो जाता है किसी पशु में। बहरहाल ऐसा भी देखने को मिलता है, जितनी भी पशु होती हैं हर पशु में 4 थन होते हैं, तो कभी-कभी कुछ पशु में देखने को मिलता है कि ज़्यादा छोटा होता है और कुछ पशु में हल्का छोटा रहता है। तो आप कोई भी पशु देखेंगे हर पशु में आपको देखने को मिलेगा कि 2 थन बड़े रहेंगे, 2 छोटे रहेंगे, इस तरह का देखने को मिलता है। तो ये नॉर्मली है, यानी कि हर पशु में ऐसा देखने को मिलता है, लेकिन कहीं कहीं पर होता है कि बहुत ज़्यादा छोटा हो जाता है। तो ये कोई बहुत बड़ा प्रॉब्लम नहीं है, दूध उसमें भी आता होगा सब में। अब बच्चा करने की जहाँ बात है, बच्चा कब तक करेगी, तो थन जो थन से तो ऐसा लगता है कि समय नज़दीक पर आ चुकी है। जब भी बच्चा करना होता है तो थन उसका विकसित होता है, तो थन पूरी तरह से विकसित है, पूंछ बगल गड्ढे भी बन गए हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है। जैसे कि आपकी पशु चारा नहीं खा रही है, जुआली नहीं कर रही है, बैठना उठना में दिक्कत है, उठ गई है, लेट गई है या लेटने के बाद उठ नहीं पा रही है, या बच्चा एक बार दिख करके फिर अंदर चला गया है, या ऐसा भी देखने को मिल जाता है कि हमारी गाय जब बैठ जाती है तो उसके पेशाब के रास्ते पानी पानी गिर रहा है। तो ऐसी अवस्था में पानी का मतलब होता है कि बच्चे के अंदर जो पैकेट होती है बच्चा करने का वो फूट जाता है, तो बच्चा निकलने के बजाय नहीं निकलता या चिपक गया हो, कोई भी दिक्कत प्रॉब्लम हो सकती है। तो ऐसी स्थिति में क्या चाहिए कि आपको अपने नज़दीकी पशु डॉक्टर से संपर्क कर लें और उनको दिखा दीजिए। और अगर आपकी पशु बिल्कुल स्वस्थ है, चारा खा रही, उठ रही है, बैठ रही है, जुगाली कर रही है, पानी पी रही है, लेट लेट जाती है, उठ जाती है, कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल स्वस्थ है, तो ऐसी अवस्था में आपको कोई समस्या दिक्कत देखने को नहीं मिल सकता। <clears throat> ऐसी स्थिति में भी देखने को मिलता है कि हमारी पशु जो है बिल्कुल स्वस्थ बच्चा करती है। अगर इसे हम बच्चा करने की बात करें तो अभी <clears throat> ज़्यादा ज़्यादा एक या दो दिन और समय ले सकती है बच्चा करने में, यानी सोलह दिन हुआ है तो अठारह दिन भी ले सकती है। यहाँ तक भी हमने देखा है कई पशुपालक अपने गाय का वीडियो भेजते हैं तो ऐसा भी वहाँ पर भेजा जाता है कि हमारी गाय जो है नौ महीना बीस दिन में बच्चा दिया, नौ महीना पच्चीस दिन में बच्चा दिया, लेकिन कभी-कभी बच्चा जो भी जन्म देती है नौ महीने बीस दिन पच्चीस दिन पे बिल्कुल स्वस्थ बच्चा रहता है, कोई दिक्कत नहीं होता, नॉर्मल नॉर्मल तरीके से डिलीवरी हो जाती है। लेकिन उसी जगह पर कभी-कभी ऐसा भी देखने को मिला है <clears throat> कि बच्चा उल्टा हो गया है, फिर उन्हें पशु को जो पशु डॉक्टर होते हैं उनको बुला करके उसको निकलवाना पड़ गया है। ऐसा भी हो जाता है कि बच्चा कभी-कभी फंस जाता है, तब निकलवाना पड़ता है। तो दिक्कत तो कहीं भी कभी भी हो सकती है। तो <clears throat> अब तो ये आ गया, आप समझ गए होंगे कि किस तरह से करना है। अगर समय ज़्यादा ले रही है तो ऐसा आपको करना है। अब बात आती है किसान भाइयों <clears throat> इस सूजन के बारे में। तो सूजन ऐसा भी देखने को मिलता है कि जब भी हमारे पशु बच्चा करने वाली होती हैं तो उनके than me soojan आ जाता है। बोड़ा तक भी देखने को मिलता है कि फूल जाता है ज़्यादा मात्रा में, झोझरा झोझरा जैसे पानी पानी जैसे भरा भरा सा देखने को मिलता है, और थन में भी ऐसा लगता है बहुत ज़्यादा सूजन आ गई है। तो ये बच्चा करने के बाद कभी-कभी होता है कि ठीक हो जाता है, उसके <clears throat> बच्चा आज कर दिया कल तक पूरा गायब हो जाता है सूजन। अगर बच्चा करने के बाद भी आपके पशु का सूजन नहीं जाता तब आप क्या करेंगे? उसके लिए जो देसी नुस्खा हम आपको बताने वाला हूँ वो क्या है, उसके लिए किसान भाइयों देसी नुस्खा है। उसमें आपको लेना है 200 ग्राम नींबू लेना है। नींबू को चाहे तो आप रस निकाल सकते हैं या उसे जो है छोटे छोटे टुकड़े कर सकते हैं, चक्कू से बारीक करके बिल्कुल छोटे छोटे टुकड़े कर लेना है। <clears throat> नींबू का रस निकालना चाहे रस निकाल लीजिए या तो आप उसको छोटे छोटे टुकड़े ऐसे छोटे छोटे कर लीजिए।
अगर आप पशु उसे खा लेती है तो ठीक है, अगर नहीं खाती है तो उसका रस का इस्तेमाल आप कर सकते हैं 200 ग्राम नींबू का। और जो दूसरा चीज़ लेना है आपको लेना है 25 ग्राम काली मिर्च। जो 25 ग्राम आप काली मिर्च लेंगे उसको बारीक पीस लेना है, बिल्कुल बारीक कर डालना है, एकदम पीस लेना है। और जो तीसरी चीज़ आती है, आप जब बारीक पीस लेते हैं, जो तीसरी चीज़ आती है वो आता है हल्दी। हल्दी लगभग आपको लेना है 25 ग्राम। उस 25 ग्राम को भी आप <clears throat> बारीक कर लें, हल्दी को भी गांठ वाली हल्दी लेंगे तो अच्छा रहेगा। और उसके बाद जो चौथा चीज़ आता है वो आता है किसान भाइयों गुड़। गुड़ के अंदर जो है इसे आप मिला करके दीजिए। और इसमें मात्रा की अगर हम बात करते हैं कम ज़्यादा में, तो जैसे होता है कि हमारे पशु बहुत भारी में हैं, बहुत छोटी में हैं, उस हिसाब से भी आप मात्रा में कुछ कम और ज़्यादा कर सकते हैं। जैसे नींबू में हो गया, काली मिर्च हो गई, हल्दी हो गया, बहुत बहुत छोटी में है तो कुछ मात्रा आप अपने हिसाब से कम या बड़ी है तो ज़्यादा कर सकते हैं। ये आपको लगातार तीन दिन देना है। जब आप तीन दिन देते हैं तो बिल्कुल पूरी तरह से ठीक हो जाएगा। और उसी के साथ साथ आपको लेप भी करना है। लेप करने के लिए आप नील जानते होंगे, नीला कलर का होता है। कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारे गांव में नील कपड़े में दिया जाता है, सफ़ेद कपड़ा है तो नील डालकर उसमें डुबो देते हैं तो उससे थोड़ा एक चमक रहती है, अच्छा लगता है। तो आप नील का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। नील को पानी में घोल लीजिए, बहुत पतला नहीं, बहुत मोटा नहीं, इस तरह से नील आपको घोल लेना है कि उसके लेप लगाने पे बिल्कुल पपड़ी की तरह चिपक ना जाए और ना ही लगाने के बाद गिर जाए। मतलब ऐसा लगाइए कलर करके कि कलर दिखना चाहिए कि हाँ बढ़िया से दिख रहा है, इस हिसाब से उसके थन में लेप कर दीजिए जहाँ तक सूजन है। ये भी आपको तीन दिन करना है। फिर देखिए दो से तीन दिन में अंदर से पूरी तरह से सही हो जाएगा, आपकी पशु स्वस्थ हो जाएगी, सूजन हट जाएगा। हमें उम्मीद है कि आप लोग समझ आएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक से कमेंट जरूर करें और चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करें।